522 विकेट हो गए, Courtney Walsh को पीछे छोड़ दिया उन्होंने। और अब एक सवाल जो है सारे हमारे क्रिकेट के फैंस जो हैं वो भी उनके मन में है कि क्या अश्विन जो है अब anil kumble को पीछे छोड़ सकते हैं?
हम लोग इस पे बात भी कर रहे थे कि क्या वो kumble को पीछे छोड़ सकते हैं।
हम्म। देखिए गणित आपको देखनी पड़ेगी। अगर वो अड़तीस साल के हैं, चालीस तक खेलेंगे, चालीस तक खेलेंगे तो आप लगा लें दस दस बीस टेस्ट मैच,
हम्म।
हम्म।
लगभग बीस टेस्ट मैच आपको मिलेंगे।
हम्म, ऑलमोस्ट, हाँ
आपको चाहिए सौ, यानी पाँच विकेटें चाहिए।
अब 100 से कम हो गए, 600, हाँ, सत्तानवे अट्ठानवे करीब।
हाँ, मतलब लग, हाँ, तो पाँच पर टेस्ट मैच आपको विकेटें चाहिए होंगी,
चाहिए।
हम्म।
हम्म
ठीक है। अभी अगर मैं कहूँ पाँच पर टेस्ट मैच, आप लोग कहेंगे हो जाएगा, हो जाएगा,
हम्म बट अभी ऑस्ट्रेलिया
हम्म।
आ, लेकिन, लेकिन मैं ये उससे बड़ी बात है, वो क्या दस टेस्ट मैच खेलेंगे?
में भी पांच हैं।
क्योंकि आधे आप खेलेंगे विदेश में, और जब विदेश में आप खेलते हैं तो एक ही स्पिनर खेलता है वो जडेजा, तो जब उनको चांस ही नहीं मिलेगा तो फिर उनको इकतालीस साल, साल तक खेलना पड़ेगा, एक साल और बढ़ाना पड़ेगा।
हम्म यस। हम्म
हम्म।
अगर ये बीस बाईस टेस्ट मैच और खेल गए तो, तो वो ज़रूर Record तोड़ देंगे। पर सवाल ये है क्या इनको बीस बाईस टेस्ट मिलेंगे अगले दो साल में?
हम्म
और उसके लिए उनकी लड़ाई है जडेजा के साथ।
हम्म।
हम्म, उधर का Record वो तोड़े ना तोड़े, लेकिन यूट्यूब पे वो Record तोड़े जा रहे हैं।
हम्म।
यूट्यूब के लिए तो मैं, मैं उनसे वैसे बहुत खुश हूँ, इस बात को लेके खफा हूँ।
<laughs>
वो एक और कंपटीशन आ गया है अब उनमें,
हाँ यार,
एक और बताइए।
क्योंकि अभी तक तो वो ठीक है यूट्यूब कर रहे थे, बहुत बढ़िया है, वो तमिल में कर रहे थे,
अंग्रेजी में, यस, तमिल में कुट्टी स्टोरीज।
हम्म
हाँ कुछ अब वो हिंदी में भी आ गए मैंने सुना है, तो अब तो हमारा कंपटीशन हो गया।
हम्म। क्या ऐश, ऐश की बात,
ऐश की
ऐश की बात,
ऐश की बात,
बात सुना है, हाँ, कि अब
वाह,
अच्छा पन है ऐश, है ना, हिंदी का शब्द है ऐश, मज़े।
देखिए वो, हाँ, वो ये कह रहे हैं आप मुझे खिलाओ या ना खिलाओ, मैं इर्रेलेवेंट नहीं होऊंगा,
नहीं होऊंगा, सही बात है।
नहीं रहूँगा, यस।
मैं बात करता रहूँगा क्रिकेट के बारे में, तैयारी करता रहूँगा।
हम्म
लेकिन मुझे एक चीज़ ना उनको देख के लग रहा है, और क्योंकि वो थिंकिंग क्रिकेटर है ना, हम
हम्म।
राइट राइट।
सब बोलते हैं थिंकिंग क्रिकेटर है, तो ये जो आप उनका बैटिंग अवतार देख रहे हैं ना, हालांकि रन पहले भी करते थे, अब आप पिछले कुछ समय में देख रहे हैं ना बैटिंग अवतार, मुझे लगता है ये भी ऐसे बाय चांस नहीं है, इसके पीछे अच्छी
हम्म
बिल्कुल।
खासी प्लानिंग है।
हम्म
और वो प्लानिंग ये है कि उनको खेलने हैं बीस टेस्ट वो, और वो बीस टेस्ट तभी खेल सकते हैं क्योंकि मोस्टली जब आप दो स्पिनर खिलाओगे, जो कि बहुत कम होगा ओवरसीज, तभी वो आएंगे।
हम्म।
एक स्पिनर में मैंने बोला जडेजा को आएंगे, मे बी वो आज आपको कह रहे हैं, और मैं आपसे दोनों से सवाल पूछूं जब आप बताएं, अगर ये होम सीरीज ख़त्म होती है, अश्विन के तीन शतक हैं तब तक, हाँ, आप जब अश्विन और जडेजा को देखोगे तो क्या वो बराबर के, देखिए अभी तक जडेजा क्यों खेलते थे, यानी कि वो उनसे बेहतर स्पिनर है।
हम्म हम्म
जडेजा इसलिए खेलते थे क्योंकि वो अश्विन से बेहतर बल्लेबाज थे।
हम्म
फील्डर।
मुझे लगता है फील्डिंग फिर भी test cricket में आप खड़ा कर सकते हो ऐसी जगह, भाई वाइट बॉल में तो नो चांस,
हम्म।
हाँ, बिल्कुल छुपा सकते हैं।
test cricket में आप छुपा सकते हो फील्डर। लेकिन मुझे लगता है अश्विन ये वो हमेशा अपने लिए टारगेट सेट करते हैं ना, वो टीएनपीएल में जो उन्होंने ओपन किया है,
हम्म।
नंबर हाँ।
जो वो यहाँ पर test cricket में कर रहे हैं, जो वो कर रहे हैं, शायद वो ये चाहते हैं कि ऑस्ट्रेलिया आते आते हम सबके जहन में जब ये बात हो कि कौन है बेटर बैटर,
बेटर।
हम्म।
तो आप कहें अश्विन, क्योंकि जिस जिस दिन आप वो मान लेंगे ना, उस दिन आप हर वक्त अश्विन को ही खिलाओगे, क्योंकि बतौर बॉलर I think इतना डिबेट नहीं है।
हम्म।
अगर आपको सिर्फ बॉलर चुनना हो अश्विन और जडेजा में से, आप शायद अश्विन को चुनोगे,
बिल्कुल।
Ashwin को, राइट।
ठीक है। प्रॉब्लम आ रही थी बैटिंग में, शायद वो ये पाँच छः टेस्ट मैच जब तक ख़त्म होंगे, ये आपको वो कहते हैं ना एक माइंड वॉश नहीं, मतलब एक तरह से मैसेज आपको पहुंचाएंगे कि आपको इस बात पे यकीन हो जाएगा, नहीं यार अब बैटिंग पे ही चुनना तो यार अश्विन क्या बुरे हैं, वो तो
हम्म।
यस।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
बराबर के हैं, अब बॉलर तो वो बेहतर है जडेजा से, तो इनको
हम्म। बिल्कुल।
सही, बिल्कुल।
खिला लेते हैं। तो वो शायद बीस टेस्ट मैच हो जाएं, क्योंकि हो सकता है अगर आप एक स्पिनर खिलाएं तो वही ना हो।
अश्विन हम्म।
दूसरा उनको एक फ़ायदा हो सकता है, वो ये कि अगर हार्दिक पांड्या आ रहे हैं वापस test cricket में, तो वो अश्विन को फ़ायदा कर सकता है।
हम्म।
वो इसलिए क्योंकि वो आपके ऑलराउंडर हो जाएंगे, तीन तेज़ गेंदबाज तो आप खिलाएंगे,
राइट। बिल्कुल।
हम्म।
ओवरसीज बात कर रहा हूँ।
हम्म।
फिर एक आपके पास यानी छः तक बैटिंग है, सात पे जिस पे आप जडेजा को देख रहे थे, अगर हार्दिक आ गए तो आप आठवें पे बॉलर भी खिला सकते हो, फिर आप बैटिंग पे इतनी तवज्जो नहीं दोगे।
हम्म। राइट।
फिर आप ये भी कह सकते हो, चाहे आप मानो जडेजा बेहतर बल्लेबाज है, फिर भी आप कह सकते हो कि कोई मेरे को बेहतर गेंदबाज चाहिए, क्योंकि आठ पे तो मैं अश्विन के साथ भी जा सकता हूँ,
हम्म हम्म।
बिल्कुल।
बिल्कुल।
क्योंकि हार्दिक आ गए हैं साथ।
बल्ला बोल।